येस तो आज हम सेखने वाले अभी हमें पता चल चुका है कि इसमें हम दो एनिमेशन भी बना सकते हैं म्यूजिक तो अब अब फाइनली हम सीखने वाले हैं हाउ चू प्रेट अब मैं चाहते हूं कि यहाँ पर मैं आपको फिर्स्ट हम देख लेते हमने क्या बनाना है साथ मेच यंग ! ये आप कर सकते हूं ये आप कर सकते ह cuánt pro gridge बना सकते हो different icons program बना सकते हो and आपको कुछ नही कहना simply block use करना है and simplyfacing on script area में गेम, गेमिव यह, so let's check out हमने इसको कैसे करना है, so किस तरीके scripting करना है, इसके script area में, कौन से block यूज करना है, so we'll check it out, so सबसे पहले again, we have to go to, we'll go to topmost, file, click on file, and first let me stop this, तो file, file में चाहेंगे, हम new, topmost में, and new में, I'll take a new page, and we'll start, कि हमने कैसे रेना है, so again, यहाँ पर हमारा important है, right side, left side, and script area हमारा है, this, this is a script area, stage, this is a right side, this is a left side, तो सबसे पहले, मैं स्टेज के बिलो जाऊंगे, पहले ही character out करूंगे, because, आज हम सेख रहे हैं, how to bounce around the ball, so I just want, कि ball bounce करेगा, what I give instruction, वो वैसे ही करेगा, so let's check it out, so सबसे पहले हम जाएंगे, right side में, I will choose one background, तो मैं backdrop चूज करूंगे, new on, जैसे कि मुझे नाम पता है, तो इसलिए I go directly, and I will create, and choose a sprite, तो अभी हम character है, तो मेरा character ball है, simple, तो यहाँ पहीं तिख रहा है, so simply we'll take this, and first of all, आज हम बना रहे हैं bounce around, so game related है, तो अभी हम game के either step move on हो रहे हैं, तो अभी हमें, इसमें सीखना, इसको कैसे बनाना है, and करना है, so we'll use this, bounce around, okay, genius, so अभी, get ready with your notebook, and note on the code which I'm going to share you now, अभ जैसे कि हमने backdrop चूज का लिया, then we choose a character from the right side, अभ मैं चाहा रही हूं मेरे left side, and I will choose, हमेशा मैंने का event, event is a prior, हमको ये लेना है, when green flag click, मैंने drag किया, drop किया, मेरे script area में, ये मैंने कर लिया है, अभ मैं चाहती हूँ, कि जो मेरी ball है, वो motion में जाना है, क्योंकि मैं गेल बना रही हूँ, कैसे bounce होना चाहिए, तो सबसे पहले, मैं चाहती हूँ, turn 15 degree हो, I have already taken this, and I want कि, वो अब move होना चाहिए, right, so I will take a move step, अभी यहाँ पर ये इस चीज को मैं आपको करके, क्या difference आता है, 10, 15, हम number बढ़ा देते हैं, जैसे कि मैंने बताया कि speed होती है, but अभी हम उसको live देखेंगे, so you will understand, and मैं चाहती हूँ, कि I want कि यह, अब इसमें हम नया एक सिखेंगे, if no edge bounce, यह code use करना है, then only it will play a proper way, तो अब मैं इसमें चाहती हूँ, I will choose, तो मैं चाहती हूँ, जैसे हूँ turn हो जाए, and then it continue play with, आप music भी डाल सकते हैं, but उसको फिर music भा speed में हो जाएगा, and then, आप भी हम play करेंगे, तो पहले मैं 10 step का दिखाती हूँ, कि क्या होता है, तो यहाँ पर आपका large number of, to move faster करना है, तो यहाँ तो यहाँ तो यहाँ आप चाहती है कि शोट पर पहले 10 का दिखाती हूँ, let's get started, मैं अल्रदी लिए वेंगे फ्लाइक, तो simply click, तो देखिए, if I choose move 10 steps, तो इस सारी कैसो होता, it will move in this way, so I simply stop, I will show you the difference, if I check a larger number over here, so what we will find, see the speed, okay, so this is what happening, going to be happen, यह अपनी speed change कर लेगा, simply, then see, तो अपनी speed change कर लेगा, अगर आपको चाहते हो कि इस सारी कैसे, तो आपको चूज करना है कि कहाँ से प्लो हो, क्योंकि मैंने अभी इसको, X and Y area नहीं consider लिया है, क्योंकि इस केमिंग बनाने का भी है, आपके according है, कि X and Y इस पोजिशन बढाने, यू जस्ट सिंब्ली कूट और, क्योंकि हमने वो अलड़ी समझ किया है, तो अब हमने इसमें निया सीखा है, आपके इसमें लूप को यूज आपके लूप को यूज करना है, ताकि वो कंटिनू में तीखें, तो है नहीं इंटरस्टिंग तो अब हम इसमें और एक चीज़ सिखेंगे, and let's get started, so see here, इसको stop करने दो, So, अभी हमने से लिए है कैसे हम एक बाल को बांस करते हुए हम नहीं देखा था, अब हमें बताती हूँ कि आपको गेम और कैसे आइड करने हैं, step 2 में चाहते है, step 1 में हमने basic thing देखा कि वो कुछ नहीं कोट्स, हमने कैसे ब्लॉक्स थे वो नहीं यूज किए, हमने उसमें अभी यहाँ पर भी हाँ, different एक निया एड ब्लॉक सिखने वाले हैं कि कौन से यूज करेंगे, and then see, क्या होता है, so this is, अभी आप देखिए, मैं चाहां माउस पॉंट्टर आप देखा आप यह गेम खेला भी होगा, आप दोट आप我覺得 up इस सरे के से भांक हह अपर भांस करने देखिए, could भांस करने देखिए, इस अपर भांस नीचे नी गिरने देखिए, अभी आपके वाल्याद है, so kinda interesting कि पहले हमने देखिए, आप चाहते हूं कि इसको गटे, game over, game start सब बना सकते हैं, Game Start, Timing score और तो अब हम यह सेखने waaler हैं कि जब आएगी, तो कैसे मैंने यह यूज करना हैं, अब वो देगी है तो लेट गें तो अब इसको में स्टॉफ कर देती हूं और अब इसको कैसे करना है तो अब हम इसको बनाएंगे तो सबसे पहले simply I will go to my topmost, find पे click, new file and then ticket तो अब मैंने क्या आज सिखाने वाली हूं, move the paddle अब हमें कैसे करना है तो M-O-B-E करें हम title देंगे and topmost में जाके title देंगे, move the paddle तो अब हमनो start करते हूं, so you must be excited too, again juniors get ready with your books and start writing the commands we are and now, अब मैंने title दे दिया है, अब मैं चाहती हूं कि मैं चाहूं कि stage के below and I will remove this character, I will delete this character because some came, we are not doing the animated part, so just as I have done it, I will choose my sprite and backdrop so first I will choose my backdrop, I simply click and my neon backdrop will be because I will tell you about it okay, now my character will change, I will choose a paddle over here so this is gonna paddle, so I simply see your eyes out here, okay so I will place it, I will place here, because I want to know that when I have set up here, I will play it now, so I have changed my backdrop and I will change my, I choose the sprite and backdrop now I am moving to my left side, I will go to my left side and go to my code and I will use this block and the first event simply I click on my left side, I will go to my code and choose event and simply drag and drop on my script area so this is a little bit of scripting, so we will change it, so it will be easy, it will be visible to you all so now, I have chosen, now I want to choose, now I want to choose, if this is what happens to me, no I will set up, I will set up, command, when I use mouse, it should move, wherever I take the mouse so I will change my ball, so I just need to handle, this game I have already played, now I am learning to create and you can play the game, you can play the game, and you can play the game, you can play the game so now I will choose control and I want to go forever because I want you to continue, so I will choose that and again, we will go to the set x over here, so that it goes simply way, so we will set x and it is here so I just simply took this and I want to change, now I am doing the addition thing that I have given this number and I am doing the last number, so I will choose option to set x to mouse x, so when I have ball to change, I am going to turn and now I will set x to mouse x, so when I am using this command कि माउस एक्सक्राइब करना है तो तेखिए माउस एक्सक्राइब करना है क्योंकि I will use this जब बॉल आये तो I will manage and it should not touch the floor so this is way, है नहीं सिम्पल so this is so means almost you are close to how to create a game so this is the way you have to do this program जो ब्लोग से उनको राइक करना है drop in script area and you are the master in the gaming so I have music, animated and gaming so this is the complete hub where you can create and you can share with your community and you get reviews and more to more idea जितने देखोगे दुस्टोगे गेम्स and also you get idea कि मैं और क्या यहापस ब्लोग यूस करूं सोटर आप इसमे आप बहुत कुछ आइट पर सकते हैं यह एक सिफ एक beginner's point of view से यह कैसे steps है हमने वो सिखे हैं and then we'll learn how to create a complete program okay guys I'll see you in the next class जिसमें हम नेया प्रॉप प्रोजेट सिखेंगे